नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में तीन जून तक लॉकडाउन। झारखंड में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को कुछ रियायतों के साथ एक सप्ताह के लिए बढ़ा दिया गया है। अभी 27 मई की सुबह छह बजे तक मौजूदा नियमों के तहत लॉकडाउन प्रभावित है, जो कि अब तीन जून की सुबह तक होगा। सरकार ने इस बार कई रियायतें भी दी है। इन रियायतों में सबसे बड़ा लाभ कृषि सेक्टर को मिला है। बता दें, किसानों को बाजार तक अपना उत्पादन लेकर जाने के लिए अब ई पास की कतई जरूरत नहीं है। इससे किसान अपनी उत्पादन, सब्जियां आदि लेकर सीधे बाजार पहुंच सकते हैं। चक्रवाती तूफान यास का प्रभाव मंगलवार से झारखंड में दिखने लगा है। बता दें, रांची में सुबह से ही आसमान में बादल छाए रहे। इस दौरान तेज रफ्तार से हवाएं चल रही थी। चक्रवाती तूफान के असर के कारण रांची, चाईबासा, सरायकेला, जमशेदपुर समेत कई जिलों में बारिश भी हुई। बता दें, रांची के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने मंगलवार को बताया कि यास के उड़ीसा में हिट करते ही झारखंड में इसका और ज़्यादा असर दिखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने 26 मई को झारखंड के दक्षिणी जिले में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इसके अलावा 27 मई को रांची, रामगढ़, बोकारो और धनबाद में भी भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं 28 मई को भी झारखंड के पूर्वी जिले में गुमला, लातेहार और पलामू में भारी बारिश की संभावना है। मुख्यमंत्री को धमकी देने वाला का अब तक सुराग नहीं। राज्य ही नहीं पूरे देश में साइबर अपराधियों का आतंक बढ़ता ही जा रहा है। हालांकि पुलिस की कार्रवाई भी हो रही है, लेकिन सीमित संसाधन में जितनी कार्रवाई होनी चाहिए वह नहीं हो पा रही है। इसकी मुख्य वजह अधिकतर सोशल नेटवर्किंग साइट, जीमेल आदि का सर्वर विदेश में होना है। बता दें, ऐसे सोशल नेटवर्किंग साइट या जीमेल पर कोई अपराध होता है तो उससे संबंधित आईपी एड्रेस के लिए उस सर्वर की मदद ली जाती है। सर्वर को प्राथमिकी की कॉपी भेजी जाती है और डिटेल्स मांगा जाता है, लेकिन ये विदेशी सर्वर समय से मदद करते ही नहीं। झारखंड में 45 प्लस वालों के लिए वैक्सीन की कमी नहीं, रोज पचास हजार टीका का आदेश। झारखंड सरकार ने 45 से अधिक आयु वर्ग के नागरिकों के टीकाकरण की गति बढ़ाने का आदेश सभी जिलों के उपायुक्तों को दिया है। राज्य के सभी उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में वर्तमान में इनके टीकाकरण की गति धीमी होने पर चिंता जताई गई तथा टीकाकरण गति बढ़ाने के निर्देश दिए गए। बता दें, सभी जिलों को प्रतिदिन इस आयु वर्ग के पचास हजार नागरिकों का टीकाकरण करने का लक्ष्य दिया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के राज्य नोडल पदाधिकारी आईईसी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने मंगलवार को इसकी जानकारी देते हुए कहा कि राज्य में इस आयु वर्ग के लिए वैक्सीन की कमी नहीं है।
घर बैठे मिलेंगे पलास ब्रांड के उत्पाद, आलमगीर आलम। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने मंगलवार को पलास मोबाइल ऐप का ऑनलाइन शुभारंभ किया। बता दें, इस मोबाइल ऐप के जरिए लोग अब घर बैठे सखी मंडल की महिलाओं द्वारा निर्मित उत्पादों को ऑनलाइन माध्यम से खरीद सकेंगे। पलास मोबाइल ऐप के ई अनावरण कार्यक्रम में पाकुड़ से ऑनलाइन जुड़े ग्रामीण विकास मंत्री ने कहा कि पलास ब्रांड के जरिए ग्रामीण महिलाओं द्वारा निर्मित उत्पादों को नई पहचान मिलेगी। ग्रामीण महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना प्राथमिकता, आराधना पटनायक। ग्रामीण विकास सचिव आराधना पटनायक ने कहा कि पलास ब्रांड का लक्ष्य राज्य की ग्रामीण महिलाओं एवं उद्यमियों की आमदनी में इजाफा करना है। इस पहल से आपदा में भी दीदियों के उत्पादों की अच्छी बिक्री सुनिश्चित हो सकेगी एवं लोग घर बैठे मंगवा सकेंगे। पलास के जरिए करीब बत्तीस लाख ग्रामीण उद्यमी महिलाओं को आजीविका के बेहतर अवसर प्राप्त हो रहे हैं। बता दें, जेएसएलपीएस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी आदित्य रंजन ने बताया कि पलास मार्ट मोबाइल ऐप के जरिए हमारा प्रयास है कि ग्रामीण महिलाओं को इस मुश्किल समय में भी लगातार आजीविका का साधन मिलता रहे। बता दें, पलास ब्रांड के मुख्य उत्पाद में गांव का ढेकी चावल, मड़ुआ आटा, गेहूं का आटा, सरसों का तेल, हल्दी, धनिया, मिर्चा मसाले, कालमेघ, लेमन ग्रास, लोबिया पलास साबुन, डिटर्जेंट, फिनायल, अरहर दाल, मास्क, सैनिटाइजर समेत 40 उत्पाद हैं। कोरोना वायरस से निपटने में झारखंड टॉप पाँच राज्यों में शामिल, 10 लाख आबादी पर अठासी सौ इकहत्तर संक्रमित। देश में कोरोना की जब दूसरी लहर आई थी तब झारखंड संक्रमण में टॉप पाँच छः राज्यों में शामिल हो गया था। बता दें, अब राहत की बात यह है कि कोरोना को काबू करने में सबसे बेहतर करने वाले टॉप पाँच राज्यों में झारखंड शामिल हो गया है। बता दें, पहली लहर से लेकर अब तक झारखंड में दस लाख आबादी पर अठासी सौ इकहत्तर लोग ही संक्रमित हुए हैं। सीबीएसई का वेबिनार 28 को। शिक्षकों की शिक्षण गुणवत्ता बढ़ाने के उद्देश्य से सीबीएसई शिक्षकों के लिए स्किल कोर्स पर वेबिनार का आयोजन करने जा रही है। बता दें, वेबिनार 28 मई 2021 को दोपहर दो बजे से शाम पाँच बजे तक होगा। सीबीएसई ने मंगलवार को इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर सभी स्कूलों से कहा है कि वे अधिक से अधिक शिक्षकों को इस वेबिनार में जोड़े। बता दें, रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट C B S E dot N I C dot in पर जाएँ। देश भर को 35 प्रतिशत ऑक्सीजन देने वाला राज्य बना झारखंड। झारखंड से देश भर को 35 फीसदी ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा रही है। बता दें, राज्य सरकार के आंकड़ों के मुताबिक राज्य से अब तक अठहत्तर ट्रेनों से ऑक्सीजन सिलेंडर की आपूर्ति हुई है। झारखंड से कुल आपूर्ति 35 प्रतिशत, उड़ीसा से 27, गुजरात से 20, पश्चिम बंगाल से 18.8, मध्य प्रदेश से 11.5 व अन्य राज्यों से 11.5 प्रतिशत है।
झारखंड में बारह सौ सैंतालीस नए केस मिले हैं। झारखंड में 20 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या अड़तालीस सौ इक्यानवे है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह हजार छः सौ इकतालीस है। भारत में दो लाख आठ हज़ार सात सौ चौदह नए केस मिले हैं। भारत में तीन लाख ग्यारह हज़ार चार सौ इक्कीस मरीज की मौत हुई है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौबीस लाख नब्बे हज़ार आठ सौ छिहत्तर है। भारत में दो लाख पंचानवे हज़ार पचासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी इकतीस सौ पचपन मरीज स्वस्थ हुए हैं। कोरोना पीड़ित रेल कर्मियों को इलाज के लिए एक लाख मिलेंगे। रेल कर्मचारी अब किसी भी निजी अस्पताल में जाकर कोरोना से बचाव में वैक्सीन ले सकते हैं, क्योंकि दक्षिण पूर्व रेलवे स्टाफ बेनिफिट कमेटी ने वैक्सीन का खर्च कर्मचारियों को लौटाने का निर्णय लिया है। बता दें, यह जानकारी मेंस कांग्रेस के प्रभारी महासचिव शशि मिश्रा ने दी। उन्होंने बताया कि रेल कर्मचारी को सिर्फ वैक्सीन लेने की पर्ची दिखानी होगी। बैठक में निर्णय हुआ कि कोरोना पीड़ित रेल कर्मचारी को तत्काल इलाज के लिए स्टाफ बेनिफिट फंड से एक लाख रुपए ब्याज रहित कर्ज मुहैया कराया जाए। यास साइक्लोन को लेकर मंत्री ने उपायुक्तों को दिया निर्देश। यास साइक्लोन को लेकर झारखंड के स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने मंगलवार को कई आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने छह सबसे ज्यादा प्रभावित जिलों पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, रांची, खूंटी और बोकारो के उपायुक्तों को विशेष निर्देश दिए हैं। उन्होंने निर्देश दिया है कि साइक्लोन के फलस्वरूप विद्युत आपूर्ति बाधित होने की संभावना है, अतः सभी अस्पतालों में जहां मरीज भर्ती हो वहां पर विद्युत आपूर्ति की वैकल्पिक व्यवस्था सुनिश्चित करने की तत्काल कार्रवाई की जाए। राजस्थान के मुख्यमंत्री के साथ 26 को वर्चुअल बैठक में रामेश्वर उरांव लेंगे हिस्सा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में 26 मई को होने वाली बैठक में झारखंड की ओर से वित्त मंत्री सह प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव हिस्सा लेंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने मंगलवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि 28 मई को केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में होने वाली जीएसटी काउंसिल की बैठक के पहले विचार विमर्श के लिए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में गैर भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों, वित्त मंत्रियों की वर्चुअल बैठक बुलाई गई है। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए सरकार तैयार, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने ट्वीट के माध्यम से जानकारी दिया है कि राज्य सरकार ने संभावित तीसरी लहर को लेकर अपनी तैयारी तेज की है। इसी कड़ी में मंगलवार को टाटा स्टील के सौजन्य से पाँच हजार ऑक्सीजन सिलेंडर दुबई से झारखंड आ जाएंगी, जिससे ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित हो पाए। उन्होंने कहा कि हम अन्य संसाधनों को भी दुरुस्त करने पर विशेष कार्य योजना के तहत कार्य कर रहे हैं। बच्चों में मिस सी का खतरा, रानी चिल्ड्रेन में पंद्रह बच्चे भर्ती। कोरोना की तीसरी लहर में बच्चों को प्रभावित करने की बात कही जा रही है। बता दें, इससे ही अभिभावक परेशान हैं। इसके आने से पहले ही बच्चों में मिस सी का खतरा मंडराने लगा है। बता दें, रानी चिल्ड्रन अस्पताल में इस बीमारी से ग्रसित पंद्रह बच्चे भर्ती हैं। अस्पताल के संचालक और शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राजेश ने बताया कि पिछले 24 घंटे में ही इस बीमारी से ग्रसित तीन बच्चे भर्ती हुए हैं। अस्पताल में नौ महीने से पाँच साल तक के तीन बच्चे, बाकी बच्चे बारह साल तक के हैं।
ई पास में छूट, इन लोगों के लिए पास की जरूरत नहीं। झारखंड में लॉकडाउन एक सप्ताह के लिए और बढ़ा दिया गया है। बता दें अब 27 मई सुबह छः बजे से 3 जून सुबह छः बजे तक पाबंदियां प्रभावी रहेगी। बता दें अब इनके लिए पास की जरूरत नहीं है, जिनमें केंद्र व राज्य सरकार तथा इससे जुड़े कार्यालयों के अधिकारी कर्मी होंगे। हाई कोर्ट, सिविल कोर्ट से जुड़े सभी न्यायिक अधिकारी कर्मी, अधिवक्ता, कोर्ट सदस्य, सभी डॉक्टर, नर्स व अस्पताल, गर्भवती महिला, मरीज व उनके स्वजन, कोविड जांच या टीकाकरण के लिए जाने वाले, इलेक्ट्रॉनिक व प्रिंट मीडिया कर्मी, रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट आने जाने वाले, परीक्षा के लिए जाने वाले विद्यार्थी, राज्य के भीतर या राज्य के बाहर सामान ले जाने ले आने वाले, औद्योगिक या खनन से जुड़ी कर्मी, बिजली मरम्मत, वैसे व्यक्ति या संगठन जिनकी सेवा जिला प्रशासन कोविड नियंत्रण में लोग लगे हों, अंतिम संस्कार में शामिल होने वाले के लिए, वही किसानों तथा कृषि उत्पाद ले जाने ले आने वाले के लिए पास की आवश्यकता नहीं है। जेपीएससी सहायक अभियंता परीक्षा का मॉडल उत्तर जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा का मॉडल उत्तर जारी कर दिया है। बता दें इस पर अभ्यर्थियों से 5 जून तक आपत्तियां मांगी गई है। बता दें कि नगर विकास विभाग में सहायक अभियंताओं की नियुक्ति के लिए यह परीक्षा 9 से 10 अप्रैल को आयोजित की गई थी। ताज़ा जानकारी के मुताबिक जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा को लेकर आयोग में मंथन चल रहा है। परीक्षा की नई तिथियों के बारे में जल्द ही बड़ा ऐलान किया जाएगा। झारखंड में मंगलवार को 1100 लोगों ने तोड़ा लॉकडाउन। राज्य में चल रहे स्वास्थ्य जागरूकता सप्ताह के दौरान ई पास व मास्क सहित सभी प्रतिबंधित सेवाओं की चेकिंग लगातार जारी है। बता दें मंगलवार को भी झारखंड पुलिस ने चेकिंग के दौरान बड़े पैमाने पर कार्रवाई की। राज्य में मंगलवार को कुल 955 स्थानों पर चेकिंग लगाया गया था। इस दरमियान चेकिंग में लॉकडाउन का उल्लंघन करते हुए 1100 लोग पकड़े गए। इनमें पुलिस ने चार लाख चौवालीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह बिना मास्क के भी सैंतीस सौ सत्ताईस लोग पकड़े गए। चक्रवाती तूफान को लेकर और 18 ट्रेनें रद्द। चक्रवाती तूफान यास के खतरे को देखते हुए जान माल की सुरक्षा को लेकर एहतियात बरतते हुए रेलवे ने पहले भी कई ट्रेनें रद्द कर दी है। बता दें Howrah Bhopal special train, Howrah Jabalpur special train व जबलपुर हावड़ा स्पेशल ट्रेन समेत 18 ट्रेनों का परिचालन अगले आदेश तक रद्द कर दिया गया है। धन्यवाद।